अस्सलाम friends, welcome back to top smarties drama serial Tera Waada. Maria जिसे चक्कर आने लगे और फिर वो साइम को ही बुलाती है। साइम जल्दी से आकर मारिया को संभालती है और बिलाल को आवाज़ दी। ऐसे में हो सकता है साइम जल्दी से इसे हॉस्पिटल भी ले जाए, तब जाकर पता चलेगा कि मारिया तो प्रेग्नेंट है। अब मारिया के सारे प्लान तो धड़े के धड़े रह गए, क्योंकि बिलाल इस हालत में इसे अकेला घर तो लेकर नहीं देगा, इसे साइम के साथ ही रहना पड़ेगा। तो इसे कहते हैं कुदरत का फैसला। दूसरी तरफ हानिया जिसकी मंगनी नगीन के कज़न से होने जा रही है, तो दोनों ही आपस में बात करते हैं तो काफ़ी खुश हैं। ऐसे में सारा ने ही नंबर लेकर दिया और फिर दोनों की बात मुमकिन हुई। हानिया को भी अब हमजा अच्छा लगने लगा है। डाइनिंग टेबल पर बैठे शाजिया बेगम अपने बच्चों से कहने लगी कि मुझे हमजा अच्छा लगा है, मुझे लगता है कि हमें उधर ज़रूर जाना चाहिए ताकि बात आगे बढ़ सके। तो यहाँ पर शहीर जो कि अपनी ही मोहब्बत का डसा हुआ है कहने लगा, ठीक है मंगनी हो जाएगी, लेकिन ख्याल रखिएगा हानिया और हमजा में शादी तक कोई बात नहीं होनी चाहिए। ये बात हमारे घर के रवाजों की है, रीतों की है और इस बात को ज़रूर फॉलो करना है। ऐसे में सारा तो बुरी तरह से परेशान हो जाती है क्योंकि वो पहले ही हमजा और हानिया की बात करवा चुकी है और इस बात का फ़ायदा उठाते हुए नगीन आगे चलकर शाजिया बेगम के दिल में फिर से सारा के लिए बदगुमानी पैदा कर देगी, क्योंकि जब वो कमरे में आई तो शहीर को कहने लगी, आपने तो डाइनिंग टेबल पर कहा कि हानिया और हमजा बात नहीं कर सकते, लेकिन मैंने हानिया को सारा से बात करते हुए सुना था कि वो हमजा का नंबर लेना चाहती है, उससे बात करना चाहती है। ऐसे में आपके फैसले की क्या कोई अहमियत नहीं। तब शहीर को गुस्सा आने लगा। दिल ही दिल में सोचता है कि जो पाबंदियां मुझ पर थी वो अब भला दूसरे बहन भाइयों पर क्यों नहीं हैं, दूसरे इतनी आज़ादाना ज़िंदगियां क्यों गुजार रहे हैं। तभी तो शहीर सब में इंटरफेयर करना चाहता है, सबकी ज़िंदगियों को अजीरन करना चाहता है। शाजिया बेगम तक भी आखिरकार ये बात पहुंच ही गई तो वो अब सारा पर गुस्सा है कि अब के बाद तुम कुछ नहीं करोगी, तुमसे ये उम्मीद तो नहीं थी मुझे। सारा क्या करे, उससे ये गलती तो हो चुकी है। एक तरफ सारा को अपने ससुराल के मसले और दूसरी तरफ मेके का दुख। अब यहाँ पर माँ को पैसे भिजवाए तो माँ फ़ोन करते हुए कहने लगी, सारा इतने कम पैसे भिजवाए तुमने, ये तो कमेटियों में चला जाएगा, बाकी क्या करूँगी, बाकी खर्चे कैसे चलेंगे। तो सारा हिम्मत करते हुए माँ से कहने लगी, मेरी जॉब चली गई, ये तो मेरे अपने पैसे थे जो मैंने आपको भेजे। माँ को कुछ नहीं लेना देना, सिर्फ जॉब करो और जैसे मर्जी पैसे भेजो, क्योंकि माँ ने तो सारा बोझ सिर्फ सारा पर डाल रखा है, बेटा तो उनके हाथ आता ही नहीं। बेटा जो घर की फाइल भी ले गया और कोई पैसे भी नहीं लाता। तो ऐसे में माँ उसे कहने लगी कि अगर तुम घर की फाइल नहीं लेकर आए या मुझे पैसे नहीं दिए तो मैं तुमसे रिश्ता तोड़ लूँगी, कभी तुम्हारी शक्ल नहीं देखूंगी।
ऐसे में शायान को कुछ नहीं सूझा। वो अली के पास चला जाता है और अली से कहने लगा, आप तो जानते हैं स्टॉक तो किस तरह से मार्केट में नुकसान में ही जा रहा है, ऐसे में मेरे हाथ में कुछ नहीं आ रहा, मैं तो सब कुछ गवा बैठा, अब मैं क्या करूं, अम्मी पैसे मांगती हैं, मैं कहाँ से दूं। अब आज अली ही है जो इसकी मदद करेगा। इसको कुछ पैसे देता है जो जाकर वो अपनी माँ के हाथ पर रखता है। लेकिन माँ को इतने से पैसों से तसल्ली नहीं आती, घर की फ़ाइल चाहिए तो बस चाहिए। अब ये शायान क्या बताए कि वो घर की फ़ाइल भी खो चुका है और अब उसके हाथ कोई भी पैसा नहीं आएगा। तो फ्रेंड्स, आने वाली एपिसोड का ये छोटा सा review आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो बहुत आसानी से देख सकें। अल्लाह हाफिज़।